निजी कृषि पंप की बिजली दुरुस्त करने के लिए बिजली के डीपी पर काम कर रहे एक निजी इलेक्ट्रीशियन को बिजली का करंट लगने से वहां जमीन पर गिरने से उसकी मौत होने का मामला पारशिवनी पुलिस सीमा के सावली ग्राम के पास शुक्रवार दोपहर को आया।
सुनील लक्ष्मण जांगड़े उम्र 45 से दहेगांव जोशी निवासी मृत होने वाले का नाम पता चला है। मृत सुनील निजी बिजली दुरुस्ती का काम करता था। सावली के पास कुशी पंप की बिजली बंद थी, इसलिए सुनील शुक्रवार को दोपहर तीन बजे के आसपास बिजली की डीपी पर चढ़कर काम कर रहा था। उसी बीच बिजली का करंट लगने से वह जमीन पर गिर गया। जैसे ही घटना की जानकारी मिली, आसपास के लोगों ने उसे पारशिवनी अस्पताल में लाया। डीपी से गिरने से सुनील को घायल अवस्था में ग्रामीण अस्पताल पारशिवनी लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के पश्चात उसे निजी अस्पताल nagpur लाया गया। उसी बीच निजी अस्पताल में डॉक्टरों ने जांच करने पर सुनील की मौत होने की पुष्टि की। घटना की जांच पारशिवनी पुलिस विभाग कर रहा है। निजी कृषि पंप का बिजली कनेक्शन सुधारने बिजली की डीपी पर दुरुस्ती करते समय करंट लगने से इलेक्ट्रीशियन नीचे गिर गया था। इलाज के दौरान उसकी मौत हो जाने से उसके परिवार पर गहरा संकट छाया हुआ है। तभी परिवार को मदद करने के लिए हजारों दानदाता सामने आते हुए तीन लाख पचास हजार रुपए की सहायता करने के लिए दानदाता आगे आए हैं। ग्राम दहेगांव में रहने वाला सुनील लक्ष्मण जांगड़े उम्र 45 साल, इसका इलाज के दौरान मृत्यु हुई थी। मृतक के परिवार का कोई भी कमाने वाला नहीं है। मृत सुनील के परिवार में दो छोटे बच्चे हैं। सुनील के परिवार की माली हालत बहुत ही नाजुक होने से परिवार का पालन पोषण कैसे होगा, ये सवाल निर्माण होने से यह बात सभी के लिए परेशानी पैदा करने जैसी थी। इसलिए अनेकों दानदाता सामने आते हुए इस दुखी परिवार की सहायता करने के लिए आगे आते हुए विधायक आशीष जायसवाल ने अपनी ओर से एक लाख रुपए मृतक के परिवार को तुरंत दिए। वहीं समाज सेवक उदय सिंह उर्फ गज्जू यादव ने पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता करने का आश्वासन दिया। साथ ही विद्युत विभाग के अधिकारी कर्मचारी की ओर से सुनील को दो लाख रुपए सहायता करने की बात कही। ग्राम दहेगांव व परिसर में रहने वाले ग्रामीणों ने भी सहायता करने की बात कही। सभी ने मानवता दिखाते हुए इस परिवार को मदद करने की बात कबूल करते हुए सहायता करने का भरोसा जताया, जिसकी वजह से इस परिवार को कुछ हद तक आर्थिक सहायता होने से परिवार का पालन पोषण होने की उम्मीद जगी है।